तो hello guys, welcome back to new video session. आप सबका rojgar live की इस क्लास के अंदर स्वागत है। तो इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं कि जो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की वैकेंसी है, जिसमें सब स्टाफ और सफाई कर्मचारी की पोस्ट आपको दी गई है, इसके लिए जीके के इंपॉर्टेंट कौन से टॉपिक्स आपके लिए हो सकते हैं, तो मैं आपको जीके के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो बताने वाला हूँ। साथ ही बात करेंगे नेगेटिव मार्किंग को लेकर। पिछले वीडियो सेशन में काफ़ी बच्चों ने कमेंट किया था, मैं नहीं बता पाया आपको कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं, और इस बात के लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। इस सेशन में आपको बता दूंगा, ठीक है। और एग्जाम का लेवल काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि सर एग्जाम का लेवल क्या रहेगा। देखिए, एग्जाम का लेवल आप खुद ही समझ सकते हो कि क्या रहेगा, अभी मैं आपको इस सेशन में बता देता हूँ, ठीक है। जरूरी वीडियो सेशन है आप लोगों के लिए, इसलिए आपको पूरा और ध्यान से देखना है। और आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की इस वैकेंसी का नया बैच जो है वो dhora classes एप्लीकेशन पे चल रहा है। dhora classes एप्लीकेशन आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या इस वीडियो के कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड करके ये जो बैच है आप ज्वाइन कर सकते हैं। और किसी भी प्रकार की सहायता के लिए ये आपको हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं और सीमित समय के लिए महा ऑफर निकाला गया है, जो इनिशियल ऑफर है सात सौ निन्यानवे के अंदर आपको पूरा बैच मिल जाएगा, जिसके अंदर तमाम सब्जेक्ट्स क्लासें आपको मिल जाएगी और जो एग्जाम ओरिएंटेड क्लासें हैं वो भी आपको इस बैच के अंदर मिल जाएगी। तो जल्दी करना, इसको आप जरूर ज्वाइन करना ताकि प्राइस बढ़ने से पहले आप इसमें ज्वाइन कर सको। अब देखिए, एग्जाम का जो लेवल है वो मैं आपको कहूँगा इजी टू मॉडरेट रहेगा, ठीक है। क्यों कह रहा हूँ समझिएगा, मैं कह रहा हूँ एग्जाम का लेवल इजी टू मॉडरेट रहेगा, ठीक है। इजी टू मॉडरेट का मतलब है कि आसान से मुश्किल की ओर, लेकिन बहुत मुश्किल आपका एग्जाम नहीं होगा। कैसे? देखिए, आईबीपीएस आपका एग्जाम करवा रहा है, ठीक है। और आईबीपीएस के एग्जाम में आप सबको पता है कि आईबीपीएस क्लर्क का जो एग्जाम करवाता है उसके अंदर कितने क्वेश्चन देता है, हंड्रेड क्वेश्चन देता है। टोटल कितने क्वेश्चन देता है, हंड्रेड क्वेश्चन देता है। और टाइम कितना देता है, सिक्सटी मिनट का टाइम देता है, जो इस एग्जाम को बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बना देता है। यानी एसएससी के एग्जाम से भी आईबीपीएस का एग्जाम डिफिकल्ट होता है। लेकिन ये जो आपकी पोस्ट है ये ग्रुप डी की और टेंथ पास क्वालिफिकेशन की पोस्ट निकली है, इसलिए आपको इस बात से बिल्कुल भी नहीं डरना है कि आईबीपीएस एग्जाम लेगा तो बहुत खतरनाक पेपर बनेगा। नहीं, ये टेंथ लेवल की वैकेंसी है, एलिमेंट्री लेवल की मैथमेटिक्स पूछी जाएगी और आपका जो पेपर है वो एग्जाम जो आपका होना है वो इजी टू मॉडरेट लेवल का होना है, क्योंकि यहाँ पर देखिए आपसे टोटल सेवेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और नाइन्टी मिनट का टाइम दिया जाएगा। यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा है और टाइम कम है, यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है और टाइम ज्यादा दिया, यानी बीस मिनट आपको एक्स्ट्रा इन लोगों ने दी है, ये सोचकर, क्योंकि ये ग्रुप डी की वैकेंसी है, यूं कहे तो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की वैकेंसी है और इसके अंदर टेंथ पास ही क्वालिफिकेशन का बोला गया है, तो उसी के लेवल के सवाल आप लोगों से पूछे जाएंगे। एग्जाम पैटर्न मैंने आपको बता रखा है, लेकिन यहाँ पर कहीं भी नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं की गई है।
तो नेगेटिव मार्किंग को लेकर मैं आपको बता दूं कि इस एग्जाम के अंदर नेगेटिव मार्किंग नीचे नोटिफिकेशन में काफी आगे आपको दिया गया है कि 0.25 की नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। 0.25 की क्या रहेगी जी, नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। ऐसे में आपको एग्जाम संभल के देना है और एग्जाम संभल के देना, साथ ही जो है टेस्ट भी आपको अच्छे से लगाना है। देखिए एक बात मैं आपको अब भी कह दूं कि आप इस एग्जाम की तैयारी अभी से अगर ईमानदारी से डेडिकेशन के साथ में करते हो तो एग्जाम टाइम तक लगभग आपके पास में हम मानकर चलते हैं कि 40 से 45 दिन का टाइम है, तो 40 टू 45 डेज के अंदर अगर आप ईमानदारी से तैयारी करोगे तो इस एग्जाम का लेवल देखते हुए आप आराम से इस एग्जाम को निकाल सकते हो, ठीक है, और ये सिलेक्शन ले सकते हो। इसके बाद में हम बात करें तो नेगेटिव मार्किंग मैंने आपको बता दिया है, इसका उपाय भी करेंगे, आप टेंशन मत लो, ठीक है। जो बच्चे rojgar live और dhora classes ऐप के साथ में जुड़े हैं उनको कोई टेंशन की जरूरत नहीं है, सब काम आपका हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस के अंदर आपको पढ़ना क्या है। देखिए वैसे तो जनरल अवेयरनेस कंप्लीट आपको एप्लीकेशन का जो कोर्स मैं बता रहा हूँ सेवन डबल नाइन का, उसके अंदर करवाया हुआ है, लेकिन इसके साथ आप अलग कुछ पढ़ना चाहो तो आपको क्या पढ़ना चाहिए। देखिए एक तो बेसिक जीके आएगा आपका। बेसिक जीके में जियोग्राफी से संबंधित सवाल आपसे पूछा जा सकता है। बेसिक जीके का मतलब आपको नहीं समझ में आता है तो आपने टेंथ लेवल की जो स्टडी की है तो सिक्स्थ क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक आपके ज्योग्राफी, ठीक है, सोशल साइंस के अंदर सब्जेक्ट रहा होगा, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स आपका सब्जेक्ट रहा होगा, तो six to tenth class level का जो जीके है वो आपसे पूछा जाएगा, यानी बेसिक जीके के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। स्टैटिक जीके को इंपॉर्टेंस दी जाएगी। स्टैटिक जीके के अंदर जो डांस फॉर्म्स है वो आपसे पूछी जा सकती है, फेस्टिवल्स आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में जो है स्मार्क्स आपसे पूछे जा सकते हैं। इस तरह के सवाल स्टैटिक जीके के अंदर बनेंगे। और हमने आपको जो कोर्स दिया है उसके अंदर स्टैटिक जीके अलग कंप्लीट एक अलग सब्जेक्ट बना के करवाया है, क्योंकि इसका जो वेटेज होता है, अंक बार होता है, वो ज़्यादा देखा गया है। इसके बाद में करंट अफेयर आप लोगों से पूछा जाएगा। उसके बाद इंडिया और इंडिया की जो नेबरिंग कंट्रीज है इनके बारे में आपसे पूछा जाएगा, स्पोर्ट्स के बारे में आपसे पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में आपसे पूछा जाएगा, और स्कीम्स का मतलब है जो सरकार की योजनाएं हैं इनसे संबंधित सवाल आपसे पूछा जाएगा। और एक चीज आप जरूर ध्यान में रखना, आपसे करेंसी से रिलेटेड सवाल पूछे जा सकते हैं, यानी कौन से देश की मुद्रा कौन सी है, तो मुद्रा से संबंधित सवाल बन सकता है, क्योंकि बैंक का एग्जाम है तो मुद्रा का आपको पता होना जरूरी है। अच्छा, कौन से नोट पे कौन सा स्मार्क बना हुआ है ये भी आपको पता होना जरूरी है, ठीक है। तो ये तमाम चीजें जो है आप अच्छे से कवर कीजिएगा, यहाँ से अच्छे भले सवाल आपके बनने वाले हैं, ठीक है। ये जीके का इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा, ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ से आप लोगों से पूछे जाएंगे और यहाँ पर आपको अच्छा स्कोर करने की कोशिश करना है, क्योंकि जीके में जो बच्चा अच्छा स्कोर करता है उसके सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी बहुत अच्छी बन जाती है। और ये तमाम जो टॉपिक्स है ये आपको कोर्स के अंदर करवाए हैं और एग्जाम ओरिएंटेड क्लासेस के अंदर सारी चीजें वापस आप लोगों को करवाएंगे, यानी सब कुछ आपको रिवाइज करवाएंगे बढ़िया तरीके से। तो ये अपना बैच चल रहा है और ये आप लोगों के लिए हेल्पलाइन नंबर है, dhora classes ऐप है अपना, और इस पे बेहतरीन आप तैयारी शुरू अभी से कर सकते हो। इसके बाद में मुझे बताइए आप लोगों का कोई भी सवाल बचा है, आप कुछ पूछना चाहते हो तो ज़रूर कमेंट करना। और कल यूट्यूब पे इसी चैनल पर आपको जो है रीजनिंग की एक क्लास, डेमो क्लास जो है वो मिलेगी। एग्जाम ओरिएंटेड क्लास या प्रैक्टिस सेट की जो क्लास है वो हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। लेकिन प्यारे बच्चों आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे से मेहनत करना है। और जो बच्चे कोर्स में शामिल हो चुके हैं वो एक फिक्स टाइम टेबल बना के अपनी चार घंटे की, पाँच घंटे की स्टडी का शेड्यूल बना ले। और जिन बच्चों ने कोर्स में ज्वाइन नहीं किया वो जल्दी से जल्दी ज्वाइन करें, क्योंकि जो ऑफर है वो आपका सीमित समय के लिए है। अब जो भी आपका सवाल हो आप कमेंट कर दीजिएगा। आप किसी भी प्रकार का सवाल पूछना चाहो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे तो मैं अगले वीडियो सेशन में आपको उसका जवाब जरूर देने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको ठीक ठाक लगी है, तो सेशन को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। जो भी आपका फ्रेंड सर्किल है, जहां भी आप स्टडी ग्रुप से जुड़े हो, वहां पर आप इस सेशन को पहुंचा दीजिएगा या अपने WhatsApp स्टेटस पर लगा दीजिएगा। हम मिलते हैं आगे नए वीडियो सेशन में, तब तक के लिए आप सभी को thank you, जय हिंद।